राजिस्थान में लगतार हो रही भारी बारिश ने जन जीवन को प्रभावित किया है राजधानी जैपूर समेत कई जिलों में भारी बारिश से लोगों का हाल बेहाल है बीते कुछ घंटों में जैपुर शहर के कई लाकों में एक से डेड़ घंटे तक जमाजम बारिश हुई जिसकी वज़े से शहर की सड़कों पर पानी भर गया और जैपुर फिर से जलमगन हो गया आज के मौसम की बात करें तो मौसम केंदर जैपुर ने नागौर, करौली, सवाई माधेपुर, टौंक, बूंदी और धौलपुर सहित का इस जिलो में येलो अलर्ट ज़ारी किया है इन जिलो में मेगरजन के साथ हलकी से मध्यम बारिश की संभावना जुताई गई है इस दोरान स्थानी नागरिकों को साफधान रहने और बारिश के दोरान सेफ रहने की सलहा दी गई है मौसम विभाग केंदर के अनुसार आने वाले चार से पांच दिनों के लिए पूरवी राजस्तान के लगभग हिस्सों में मौनसून आक्टिव रहेगा इस दोरान दक्षणी और दक्षण पूरवी राजस्तान में कहीं कहीं भारी बारिश और अती भारी बारिश की संभावना है हाला कि 10 सितंबर से भारी बारिश में कमी आने की संभावना जुताए गई है बीकनेर संभाग में 8 सितंबर से जोदपूर संभाग में 9 सितंबर से बारिश की तीवरिता में कमी आ सकती है और इस समय के दोरान अधिक्तम तापमान में भडोतरी होने की संभावना है पिछले 24 गंटों के दोरान जैपुर, अजमेर, भरतपुर, सवाई माधेपुर, करॉली, भीलवाडा, टॉंक, जैपुर, जोधपुर और बाडमेर जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश रिकॉर्ड की गई है खासकर बूंदे जिले में सबसे ज्यादा बारिश हुई, यहां 141 एमेम से ज्यादा बारिश दर्च की गई पश्चमी राजस्तान के जोधपुर में 90.6 मिलीमीटर बारिश हुई, जिसकी वज़े से प्रदेश के कई छोटे और बड़े डाम ओवर्फलो हो चुके हैं, जिससे स्थानिय नदिया और जलाशाए अच्छे लेवल तक भर गए हैं इस समय प्रदेश के मौसम में बदलाव की कारण जल प्रभंदन और अपात कालीन सेवाओ पर ध्यान दिया जा रहा है, मौसम विभाग और स्थानिय प्रिश्वासन ने नागरी को से अपील की है, कि वो भारी बारिश और संभावित बार की स्तितियों से सावधानी बढ़